करन जोहर ने एक बार फैंस को हैरान कर दिया था जब उन्होंने खुलासा किया था कि कृती सैनन ने अपनी मा की वज़े से लस्टोरीज में काम करने से बना कर दिया था कई लोगों का मानना था कि करण ने जान बूच कर कृति का अपान करने के लिए उनका जिक्र किया था हाला कि अफ़ाहों ने एक अलग मोड ले लिया जब कृति सानन की मा गीता सानन ने कहा कि करण दिकृति को हलके में लेने की कोशिश की होगी ये सब तब शुरू हुआ जब करण ने कहा था कि उन्होंने पहले कृती सैनन को लग्स्ट्रीज ओफर की थी उन्होंने खुलासा किया कि ये कृती ही थी जिन्होंने अपनी मा के कारण फिल्म को ठुकरा दिया था और आखिर में कियारा अडवानी को इसमें काम करना पड़ा इस खुलासे से ट्विटर पर फैंस के बीच बहस छिट गई जहां कई लोग ने सोचा कि करन कृती को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं वही दूसरों ने इसे एक दूर की थियोरी बताई ऐसा लगता है कि कृती की मा इन अफवाहों से सहमत थी और उन्होंने उन ट्वीट्स को पसंद भी किया जिन में दावा की आ गया था कि करन आक्ट्रिस को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे थे गीता सनन ने एक निउस पोटल से हुई बाचीत के दौरान बताया था कि उन्होंने कृती से लस्ट स्टोरीज न करने के लिए क्यूं कहा था उन्होंने कहा मैंने सोचा था कि हम उसे उसके करियर की शुरुवात में इस तरह के सीन में देखकर कमफुटिबल नहीं होंगे ये केवल और्गाजम के बारे में है